दोस्तों आज मैं कुछ आपसे शेयर करना चाहता हूँ 31st of August को मेरे और मेरे परिवार के साथ एक घटना हुई जिसमें फोन पे और OLEDs के थुरू मेरे 80,000 रुपय चले गए मैं आपको ये वीडियो लास्तक देखिएगा मैं हर एक चीज आपको क्लियर करके बताऊँगा कि कैसे मेरे पैसे गए है मैंने OLEDs पे एक कूलर का एड डाला था जिसमें एक बंदे ने मुझे मैसेज किया कि आप अपना नंबर शेयर किजिए मैं कूलर लेना चाहता हूँ उसका नाम राजीव शर्मा था मैंने उसको अपना नंबर दिया उसने मुझे कॉल किया वो बोला मैं लखनाओ के महानगर से बोल रहा हूँ एक कपड़े का बैबारी हूँ तो मैंने बोला ठीक है आप आईए और कूलर देख लेजे उसने बोला कि ठीक है मेरे दो स्टाफ जा रहे हैं गाड़ी लेके वो आपका कूलर ले लेंगे तो मैंने उनको बोला ठीक है और पेमेंट आप कैसे करेंगे तो उसने बताया कि मैं cash तो नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मैं लखनाव से बाहर हूँ आप अपना phone पे या Google पे का account बताइए उस पे हम पैसा आपको transfer कर देंगे तो मैं phone पे Google पे use नहीं करता हूँ मैंने अपनी wife का number, mobile number उसको बताया, phone बेगा उसने मुझे बोला ठीक है, मेरे staff आपके घर के नीचे आ गए है मैं आपको 10 रुपे पहले भेज के check कर लेता हूँ कि आपके account में पैसा जा रहा है कि नहीं मेरी wife ने जब उसने 10 रुपे भेजा और उसने मेरी wife को call किया मेरी wife ने उसको check करके बताया कि हाँ, हमारे account में 10 रुपे आ गए है तो उसने मेरी wife को बोला कि एक bell icon है आपके home screen पे आप उसको click किजे, मेरी wife ने वो bell icon को click कर दिया click करने के बाद उसने बोला, आप अपना account चेक कर लीजे, पैसे 10 रुपे आए है यानि जब हमने 10 रुपे चेक किया account में, तो 10 रुपे तो आ गए थे बट उसके just within 5 to 10 seconds हमारे account से पैसे debited होने लगे 20,000, 30,000, 10,000, total 80,000, 5 minutes के अंदर debit हो गया हमारे account से मैंने उसको बोला कि आप हमारे account से पैसे कैसे चले गए, उसने बताया कि आपके पैसे आ जाएंगे ये गलती से आपके पास से debit हो गया है, बट मेरी वाइफ रोने लगी और वो दौर के अपने SBI ब्रांच में गई मिन्स ये घटने के 15-20 minutes के अंदर हम SBI में रिपोर्ट कर दिया जाके जब SBI में रिपोर्ट किये तो direct branch manager में ये बताया कि अब आपका पैसा नहीं मिल पाएगा मिन्स आप देखे भाईयों 15-20 minutes के अंदर अगर आप रिपोर्ट करते हैं तो branch manager आपको ऐसा बोलते हैं कि आपका पैसा नहीं मिल पाएगा उन्होंने बताया कि ICICI के आपके किसी खादा book में account number है उसमें पैसा गया है मेरी wife तुरण ICICI में गई, ICICI से भी हम लोगों को कोई support नहीं मिला मिन्स आपका अगर पैसा चला गया तो आपको ना phone पे support करेगा ना OLX support करेगा ना bank करमचारी support करेंगे कोई support नहीं करेगा तो हमने फिर complain किया पुलिस में FIR दर्च कराई और F.I.R की copy मैं इस वीडियो के नीचे share करूँगा मैं बस यही बोलना चाहता हूँ भाईयों कि आप लोग phone पे, Google पे अब बिल्कुल भी use ना करें और एक खास बात bank ने मुझे ये बताया था कि आपका पैसा UPI के तुरू गया है और बिल्कुल भी phone पे और Google पे यूज ना करें अगर आप यूज करेंगे तो आज जो मेरे साथ हुआ है वो कलाब के साथ हो जाएगा और एक खास बात लास्ट में जब उस बंदे ने phone कट किया कट करने से पहले मुझे बत बोला था कि आपको जो करना है आप कर लिजे कोई मेरा कुछ भी गाड़ नहीं पाएगा और हम तो ऐसे डेली दसो लोगों को फूल बना रहे हैं और एक एक लाग किसी के डेल लाग रुपे लूटते हैं हमारे 80,000 चले गए इस कोरोना काल में बहुत मुस्किल से मेरे वाइफ ने कमाया था और आप समझ सकते हैं अभी कोरोना में कैसा हाल है देश में और इस टाइम पे 80,000 जाना बहुत बड़ी बात है हमारे लिए फ्रेंड्स मैं बस यही चाहता हूँ कि आप अपनों को और अपने परिवार को बचाएए इस फ्रॉट से क्योंकि अगर आपका पैसा चला गया तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे और हम मेरी वाइफ तो बहुत रोईंद हो दिन क्योंकि हम मेडिल क्लास फेमिली से हैं और असी हजार उपे हमारे लिए बहुत बड़ा रकम है जो इसको मैं आपसे शेयर नहीं कर पाऊँगा तो इसके लिए फ्रेंड्स हमारा हेल्प कीजिए और मैं ट्विटर पे ये वीडियो डालूंगा और किर्पया करके आप शेयर किजिए इस वीडियो को तो शायद हमारे इस मुहीम से कोई और भी बच पाए और मैं चाहता हूँ कि भाई लोग बचें थैंक यू फ्रेंग्स थैंक यू फ्रेंग्स